फिर रात में मैंने हॉस्पिटल ज्वाइन किया और रात में मैं वार्ड बॉय का काम हॉस्पिटल में करना चालू कर। आठ साल की उम्र में ही पाँच रुपये रोज़ से अपनी ज़िंदगी की शुरुआत की। अब मेरा काम रात में हॉस्पिटल का था, दिन में मेडिकल का था।
और आज सिंगल मंथ में 50 लाख रुपए का इनकम लेने वाले अभी तक एक लौते शख्सियत है YTM में।
मैं ऐसे ही मजाक मजाक में सब्जी खरीदने के लिए अर्टिगा ले लिया। एक जीवन में मेरे वो भी दिन था कि खुद का मेरा साइकिल भी नहीं था, लेकिन आज आपके आशीर्वाद से चार गाड़ी का मैं मालिक हूँ।
नमस्कार YTM परिवार, स्वागत है आप सभी का season two of YTM SLSL successful lessons with successful leaders की इस अद्भुत वीडियो सीरीज में, जहां पर हम सुनेंगे ऐसे ऐसे YTM leaders की उपलब्धियां जिन लोगों ने कुछ नहीं से शुरुआत करके बहुत कुछ तक कैसे अचीव कर लिया। तो दोस्तों आइए, आपका स्वागत है इस शानदार और अद्भुत वीडियो सीरीज में, जहां हम सुनेंगे आश्चर्यचकित करने वाले सक्सेस स्टोरीज को। और आज के हमारे खास मेहमान हैं YTM के फर्स्ट टोपाज अचीवर, जो कि न केवल YTM में जिनकी योग्यता, जिनकी उपलब्धि, जिनका नाम मशहूर है, अपितु पूरी नेटवर्क इंडस्ट्री में आज वो एक यूथ आइकन के रूप में उनकी अचीवमेंट जो है आज लोगों के लिए एक बहुत बड़ा पॉजिटिव मैसेज देता है। ऐसे शख्सियत जो आज के डेट में 21वीं सदी में जो हिंदुस्तान के 21वीं सदी के व्यवसाय, डायरेक्ट सेलिंग व्यवसाय, नेटवर्क मार्केटिंग व्यवसाय में एक बहुत बड़ी योगदान दे रहे हैं। आइए मुलाकात करते हैं ऐसे शानदार व्यक्तित्व के धनी श्री devbrat maurya सर का। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका।
सर बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने मुझे इनवाइट किया।
Sir thank you so much Devbrat sir. और ये हमारे लिए भी गौरव का पल है कि ऐसे शख्सियत आज हमारे साथ व्यवसाय का हिस्सा हुए और आज ये बेहतरीन पलों के वो हिस्सा हो रहे हैं, क्योंकि जब ये इंटरव्यू मैं शूट कर रहा हूँ तो मैं खुद फील कर रहा हूँ कि आज हम हिंदुस्तान को फिर कुछ नया देने की ओर है। सो देवव्रत सर, कैसा महसूस हो रहा है पहले ये बताइए आज इंटरव्यू में पार्टिसिपेट करके।
सबसे पहले तो सर मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मान रहा हूँ कि आपके द्वारा आज मेरा इंटरव्यू लिया जा रहा है, जो अपने आप में एक सपना हुआ करता है और आज वो सपने पूरे होने जैसा लग रहा है।
Thank you so much, thank you so much. So कहते हैं ना, कभी-कभी एक महान व्यक्ति जो है उनकी जो एंट्री होती है वो बहुत साधारण तरीके से होती है, और कुछ ऐसा ही है हमारे devbrat maurya सर। और इनकी उपलब्धियां आज के डेट में शायद शब्दों से, जुबान से कहे तो सूरज को रोशनी दिखाने जैसा है, क्योंकि ये तो कहते हैं ना, ये तो अभी ट्रेलर है, पिक्चर तो अभी बाकी है। और मैं महसूस करता हूँ जब भी मैं देवव्रत को मंच में फील करता हूँ या उनको उनके मैदान में देखता हूँ काम को करते हुए कि बहुत बड़ी संभावना जो अपने अंदर वो दबा के रखे है, उसकी एक बहुत छोटी सी झलक आज नेटवर्क इंडस्ट्री को दिख पाया है, और उतनी छोटी सी झलक उनका बहुत बड़ा परिचय आज पूरे हिंदुस्तान में बना दिया है। सो देवव्रत सर, हम शुरुआत करेंगे आपका लाइफ जर्नी से कि कहाँ आपका जन्म हुआ और किस तरह से आपकी पारिवारिक पृष्ठभूमि है और कहाँ तक आप पढ़ाई लिखाई किए।
सर देखिए, सबसे पहले तो नाम devbrat maurya पूरा लिखते हैं और जन्म हमारा गोरखपुर गोरखनाथ मंदिर के जस्ट बगल में गोरखनाथ एरिया में ही हुआ। और जहाँ तक रही पारिवारिक पृष्ठभूमि का, तो पिताजी मेरे, मैं जब चार साल का हुआ तभी स्वर्गवास हो गए और साथ छोड़ दिए। घर में मैं इकलौता लड़का और माताजी बची। माताजी उसके बाद से मेरी, मेरे लालन पालन के लिए, क्योंकि जो हमारा बैकग्राउंड रहा वो बहुत ही लो रहा है और घर के खर्चे चलाने के लिए माँ ने फिर दाई का काम चालू किया गोरखनाथ चिकित्सालय के अंदर गोरखपुर में, जो महाराज जी का अस्पताल है, उसमें चौदह वर्ष लगातार दाई का काम उन्होंने किया मेरे लालन पालन के लिए। और मैं भी अपने स्कूली पढ़ाई को लेकर के, फीस को लेकर के आठ साल की उम्र में ही पाँच रुपये रोज़ से अपनी ज़िंदगी की शुरुआत की और आज आपके बीच में आ बैठा हूँ, जो आगे भी ढेर सारी बातें होने वाली है।
बहुत शानदार। कहते हैं कि हर सफल व्यक्ति के पीछे एक बहुत बड़ा संघर्ष होता है और संघर्ष की एक बहुत लंबी यात्रा होती है। जिस तरीके से हम जानते हैं ना कि भगवान राम जो है चौदह वर्ष मेहनत करने के बाद श्री राम हुए, तो आज devbrat maurya सर की जब हम कहानी से रूबरू हो रहे हैं तो जिस तरीके से भगवान राम पहले तप किए थे चौदह वर्ष तक, तो सोच के देखिए एक ऐसे शख्स जिनकी माँ ने तप की है चौदह वर्ष, उन्होंने तप किया है, तो वो कैसे व्यक्तित्व को पैदा किए होंगे और कैसे व्यक्तित्व को आज वो जन्म दिए होंगे जिसका कितना बड़ा नाम हो सकता है, जिसकी माँ ने तप किया है। और कहते हैं इस दुनिया में जो व्यक्ति तप करता है तो उसको वो मिलता है जिसे हम वरदान में प्राप्त कर सकते हैं, मतलब चमत्कार करने लग जाते हैं वो व्यक्ति। सो देवव्रत सर, पाँच रुपए की दिन की कमाई से करियर की शुरुआत हुई है आपकी, और आज चार साल में नेटवर्क इंडस्ट्री में आठ करोड़ से ऊपर तक का ये जर्नी है और इसे ऑडियंस भी बहुत डिटेल्स में सुनना चाहती है।
जी।
सो पाँच रुपए के काम से कहाँ आप काम करते थे जहाँ पाँच रुपए की कमाई हो रही थी, कहाँ से आपने शुरुआत किया और कब जाके आपको ये यूथ आइकन वाला काम, ये मर्सिडीज़ वाला, मर्सिडीज़ वाला, ये YTM वाला, ये आठ करोड़ वाला लीडर का उपाधि मिला। सो ये जर्नी को थोड़ा सा और डिटेल बताइए।
सर ज़रूर मैं शेयर करना चाहूँगा अपने जर्नी को, हो सके मेरे तरह बहुत सारे लोग आज संघर्ष कर रहे हों। सबसे पहले शुरुआत सर मेरे घर से दो किलोमीटर की दूरी पे एक चौराहा पड़ता है राजेंद्र नगर। राजेंद्र नगर में एक मेडिकल स्टोर है जिसका नाम है जागृति मेडिकल स्टोर, और सौभाग्य से वो मेडिकल स्टोर आज भी मौजूद है, जाके लोग पता कर सकते हैं।
क्या बात,
मैं नेशनल चिल्ड्रन एकेडमी में पढ़ता था और मेरा स्कूल का जो टाइम था आठ बजे से लेके दो बजे तक का था। मैं दो बजे से जब निकलता था छुट्टी होकर के ढाई बज जाते थे घर पहुंचने में। फिर डेढ़ घंटे का समय मेरे पास रहता था, उसमें मैं भोजन भी करता था, स्कूल का काम भी पूरा करता था और चार बजे से लेके रात को साढ़े नौ दस बजे तक जागृति मेडिकल स्टोर पे काम करता था। तब जाके पाँच रुपये मुझे प्राप्त होते थे। और मुझे वो दिन याद है कि जब पूरे महीने का इकट्ठा करने के बाद डेढ़ सौ रुपया हुआ करता था और वो डेढ़ सौ रुपये में से पचासी रुपये मेरी फ़ीस चली जाया करती थी। बाकी के पैसे में अपने पेन, कॉपी इस तरीके से सारी चीज़ें ड्रेस को मेंटेन करना होता था। और धीरे धीरे जब मैं हाई स्कूल में गया, हाई स्कूल में प्राइवेट फॉर्म डालने के बाद मैं पूरा दिन मेडिकल पे काम करना चालू किया। फिर भी जब पैसे की कमी आ रही थी, चूँकि मुझे याद है जब मैं हाई स्कूल में था, पूरा दिन काम करने के बाद पूरे महीने में सैंतीस सौ पचास रुपये मुझे मिलता था। फिर रात में मैंने हॉस्पिटल ज्वाइन किया और रात में मैं वार्ड बॉय का काम हॉस्पिटल में करना चालू कर लिया। अब मेरा काम रात में हॉस्पिटल का था, दिन में मेडिकल का था। रात में हॉस्पिटल, दिन में मेडिकल। बस वो खाना खाने के लिए घर आता था और रात में वही झपकी मारने के लिए एक दो घंटे मिल जाते थे। ये मेरा सफ़र रहा। फिर अचानक बीच में एक मन में आया, कई बार लोग तारीफ़ करते थे मेरी पर्सनालिटी का, तो टीवी पे दिखने का शौक़ आ गया। उसी बीच में हमारे जानने वाले कई हमारे पत्रकार साथी थे, उन्होंने कहा ऐसा ऐसा करो तो टीवी पे आ सकते हो। लेकिन बैकग्राउंड मजबूत नहीं था, तो हमको लगा हाँ ये आसान हो सकता है, हीरो कहाँ मैं बन पाऊँगा, इसमें हो सके आ जाऊँ। तो मैंने थोड़ा सा पत्रकारिता लाइन की पढ़ाई लिखाई किया और कुछ दिनों तक मैं पत्रकारिता में काफ़ी सक्रिय रहा। उसी दौरान, उस संघर्ष के दौरान 2017 में मुझे याद है आपसे पहली बार मेरी गोरखपुर एयरपोर्ट पे मुलाकात हुआ था, मार्च का महीना था और हमारी आपके जो थोड़े बहुत चर्चे हुए, नंबर आदान प्रदान हुआ, फिर हम लोगों का hi hello good morning good evening चलता रहा और बातचीत के दौरान एक समझ में आया आपके पर्सनालिटी को देख कर के, आपके हाव भाव को देख कर के, और मेरे जीवन में जो इंस्पिरेशन है वो आप है। और आज भी मैं आपकी फ़ोटो हर जगह लगा के रखता हूँ गुरु के रूप में।
Thank you so much sir.
और मेरे जीवन में माँ के बाद अगर दूसरा मैंने सबसे सम्मानित और सबसे ज़्यादा अगर किसी का बात माना है वो सर आप हैं, जिन्होंने मेरी ज़िंदगी को बदला है। और ये 2017 के बाद बातचीत होते होते हम लोगों का सफ़र आ पहुँचा 2000 लगभग 19 नवंबर महीने से हमारी आपकी इस विषय पे नेटवर्क मार्केटिंग को लेके गहरी चर्चाएँ होने लगी और रात रात में हम लोग दो दो घंटे बात करते थे और लगातार छः महीना एक सिलसिला चला कि कुछ ऐसा किया जाए जिससे नेटवर्क मार्केटिंग में जो छाप पड़ा हुआ है उस छाप को मिटा करके लोगों के मन में एक जो विकृति फैली हुई है उसको कैसे हटा करके लोगों के जीवन में सपने को साकार करने का काम किया जाए। और ऊपर वाले का आशीर्वाद रहा। उस कोविड के दौरान भी जब दुनिया महामारी के दौर से झेलना चालू की थी, उस समय हम लोगों ने एक अच्छा डिसीजन लिया, आपके मार्गदर्शन में मैंने एक अच्छा निर्णय लिया। फुल फ्लेस में हम 8 अप्रैल 2020 को यासिका ट्रेडिंग मार्केटिंग को चालू किए। आज YTM India के नाम से विख्यात हो गए। और कहीं ना कहीं आज मेरा इक्यावन महीना और आज हम लोग बैठे हैं, आज चौदह तारीख है, तेरह तारीख है, टोटल मुझे काम करते हुए इक्यावन महीना पाँच दिन हो चुके हैं आज, और इक्यावन महीने पाँच दिन में आठ करोड़ से ज़्यादा का सफ़र रहा है।
बहुत शानदार देवव्रत सर। और कहते हैं कि एक सफल व्यक्ति कभी भी उपलब्धि का क्रेडिट स्वयं नहीं लेता, क्योंकि वो जानता है भली भांति कि बहुत सारे और ऐसे हिस्से होते हैं, ऐसे पहलू होते हैं, ऐसे लोग होते हैं जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप से ऐसी स्थितियाँ और परिस्थितियाँ हमें मदद करती है, तब जाके हम इतनी बड़ी विराट सफलता का हिस्सा हो पाते हैं। दोस्तों, मैं निश्चित रूप से देवव्रत सर के बड़प्पन का तारीफ़ करना चाहूँगा कि आज वो स्वयं मेहनत करके इतनी बड़ी उपलब्धि हासिल किए, लेकिन फिर भी वो पूरा क्रेडिट नहीं लेते। लेकिन मानने की बात यह है दोस्तों कि देखिए, हर चीज़ मैं मानता हूँ कालचक्र है, हर चीज़ केवल कर्मों का फल है। YTM हूँ या मैं हूँ, मैं देवव्रत सर के जीवन में निमित्त हूँ, YTM निमित्त है, लेकिन कहीं ना कहीं उनके कर्मों का, उनके जो कीमत चुकाए हुए उनका फल है कि आज वो इतने बड़े शख्सियत है। और दोस्तों, मैं इसीलिए हमेशा कहता हूँ कि आप केवल और केवल कीमत चुकाते रहिए, आप केवल कर्म पे फोकस करते रहिए, क्योंकि ऊपर वाला या प्रकृति में वो न्याय है कि चाहे वो किसी भी रूप में, किसी भी जगह से और किसी भी दिन आपको उस आपके चुकाए हुए कीमत का फल जरूर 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 देगा। सो माय डियर फ्रेंड्स, जैसे कि काफ़ी सारी चीज़ें डॉट्स कनेक्ट होती है, मेरे भी पिताजी बचपन में गुजर गए थे, मुझे नहीं पता कैसे मैं यूपी गया, किस व्यक्ति के माध्यम से कनेक्ट हुआ, जो व्यक्ति कनेक्ट किया वो आज साथ नहीं है, शायद क्या देवव्रत से ही कनेक्ट करने के लिए यूपी गए, और इस तरीके से आज शुरुआत करके आज इतनी बड़ी उपलब्धि का हिस्सा देवव्रत सर भी हुए, और आज देवव्रत सर और काफ़ी सारे और लीडर लोगों के माध्यम से आज YTM का भी दिन दुगुनी रात चौगुनी पूरे देश में नाम हो रहा है। दोस्तों, ये जो उपलब्धि है कहीं ना कहीं नेटवर्क मार्केटिंग में डाइजेस्ट नहीं होती कि 4 साल में 8 करोड़ से ऊपर का इनकम, और कहीं ना कहीं हमारे YTM की जब बात करें जहाँ पे पचास सौ दो सौ रुपये के प्रोडक्ट रेंज है, और आप देख भी पा रहे हो हमारी जो उम्र भी जो है, है ना, चिंटू पिंटू जैसा उम्र है, तब तो हम लोग शुरुआत किए थे, जब मैं शुरुआत किया था मेरी उम्र 23 थी, है ना।
बिल्कुल।
सो ये लोगों को यकीन नहीं होता है। सो क्या वाकई शुरुआत से ही इतनी बड़ी उपलब्धि, इतनी बड़ी करियर, इतनी बड़ी चीज़ें होती, सीन होती है? हम जानना चाहेंगे आज देवव्रत सर का शुरुआती दौर का पहले महीने का इनकम और किस तरीके से वो बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल किए थे कि एक छोटी सी उपलब्धि को और बड़ी और बड़ी और बड़ी करते करते आज इतनी बड़ी उपलब्धि का हिस्सा हो गए। सो देवव्रत सर, YTM के आपके सफ़र में पहले महीने का आपका चेक क्या रहा और किस तरीके से पग पग आप एक एक कदम आगे बढ़ाते हुए बड़ी संभावनाओं को अपनी झोली में ला पाए?
सर मुझे याद है 8 अप्रैल 2020 को हम लोगों ने काम चालू किया था पेंडेमिक पीरियड में, और पहले महीने का जो अप्रैल महीने का पे आउट आया था वो पैंतालीस सौ दस रुपये था।
क्या बात है, ग्रेट,
और पैंतालीस सौ दस रुपये के बाद जो दूसरा महीना था उसमें ग्यारह हज़ार एक सौ इकहत्तर रुपये था, तीसरे महीने में बाईस हज़ार बीस रुपये था, चौथे महीने में तिरसठ हज़ार का पे आउट था, फिर पाँचवें महीने में दूसरा लहर आ गया था जिसमें काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ा फील्ड को लेकर के।
उस महीने का पे आउट मेरा तैंतीस हज़ार था। फिर उसके बाद से छठवें महीने का जो मेरा इनकम था वो बाईस हज़ार था, लेकिन सातवें महीने में जो रीपर्चेज का बाउंस बैक किए, जो आज हम लोगों का उस प्लान का कोई तोड़ नहीं है मार्केट में, उस महीने की इनकम एक लाख अड़तीस हज़ार थी और वो सातवां महीना था।
कोविड का जो सेकेंड वेव था। हम्म।
तब से लेकर के आज तक कभी भी लाख रुपए से नीचे का चेहरा नहीं देखे।
क्या बात है, ग्रेट, बहुत बढ़िया।
और इस चार साल के सफ़र के दौरान पैंतालीस सौ दस रुपये से शुरू करके सफ़र, हाईएस्ट पे आउट मेरा यहाँ से सड़सठ लाख सड़सठ हज़ार से भी ज़्यादा का पे आउट मैंने यहाँ लिया है, एक सिंगल महीने का।
एक महीने का इनकम।
और मेरे जीवन में दो बार ऐसा आया जब मैंने पचास लाख से ज़्यादा का पे आउट यहाँ से लिया है। एक बार मेरे जीवन में आया जिसमें मैंने तिरपन लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ सैंतीस रुपये का पे आउट लिया था, और एक बार मेरे जीवन में आया जिसमें सड़सठ लाख छाछठ हज़ार रुपये का पे आउट लिया था।
बिल्कुल बिल्कुल। और मुझे आज भी याद है जब आप प्लेटिनम क्वालिफाई किए थे तब भी 50 लाख रुपए से ऊपर का पे आउट, और जब आप टोपाज क्वालिफाई किए तब भी 50 लाख रुपए से ऊपर का, और आज सिंगल मंथ में 50 लाख रुपए का इनकम लेने वाले अभी तक एक लौते शख्सियत है YTM में।
जी। जी सर।
निश्चित रूप से इस राह में हमारे और बड़े लीडर सम्माननीय जितेंद्र धीवर साहब, सम्माननीय मुकेश शर्मा साहब, सम्माननीय मुनीब साहब अग्रसर हो रहे हैं, क्योंकि टोपाज रैंक क्वालिफाई करने पर ही सिंगल मंथ आपको 51 लाख रुपए का रिवॉर्ड इनकम और उसके साथ ही साथ उस महीने की आपकी जो धनराशि रीपर्चेस और मैचिंग बोनस से आती है वो मिलती है।
बिल्कुल जी।
सो दोस्तों, मैं कह सकता हूँ, सोच के देखिए, 4 साल में ऐसे भी आते हैं, ऐसे भी कि महीने का 50 लाख रुपए से ऊपर का चेक, 4500 से शुरू हुआ कारवां आज कैसे 67 लाख रुपए महीने तक पहुंच गई है। सो माय डियर फ्रेंड्स, क्या लोग केवल और केवल फाइनेंशियली साउंड होते हैं, क्या आर्थिक रूप से ही मजबूत होते हैं, बड़े होते हैं, या नेटवर्क मार्केटिंग आपको एक सर्वांगीण विकास देता है? उसके एक जीता जागता उदाहरण devbrat maurya जी है कि फाइनेंशियली जो भी साउंड हुए, पैसा जो भी कमाए वो तो ठीक है, बट एक इंसान वो कितने शानदार बने और व्यक्तिगत रूप से आज पूरी बाजार में उनकी क्या पहुंच है, लाखों लोग उनको गुरु के रूप में मानते हैं, अपने मार्गदर्शक के रूप में मानते हैं। तो निश्चित रूप से क्या लाइफस्टाइल देवव्रत सर जीते हैं, चलिए आज थोड़ा उस पर भी गौर करते हैं। सो देवव्रत सर, हम अपने ऑडियंस को बताना चाहेंगे कि क्या आपका टाइट शेड्यूल जो वर्किंग स्ट्रेटेजी रहता है, जिस तरीके से कभी-कभी आप फेसबुक में डालते हैं, पूरे 30 दिन का 30 दिन का डिटेल डाल देते हैं।
जी।
और मुझे आज भी याद है कि जिस दिन आपकी शादी थी उस दिन भी आप जूम मीटिंग अटेंड किए थे। सो हम आपकी उस लग्जरी लाइफ को भी जानना चाहेंगे और वो हार्ड वर्किंग लाइफ को भी जानना चाहेंगे जिस लग्जरी लाइफ में आज आप एक शानदार कार या कार रेंजेस के मालिक हैं, एक शानदार बंगलो आप बना रहे हैं, एक शानदार पर्सनालिटी आप जीते हैं, बिल्कुल सभी आ, उंगलियों में एक रिंग्स, एक लाइफस्टाइल, और सुंदर तो आप है ही, स्मार्ट तो आप है ही, एक लाइफस्टाइल तो आप यानी कि आप स्वयं में एक लाइफस्टाइल के द्योतक हैं। और उसके साथ ही साथ हम जानना चाहेंगे उस इसके पीछे वो संघर्ष, वो हार्ड वर्किंग वाली आपकी टाइट और टफ शेड्यूल को। जी सर जी।
सर मैं यही कहना चाहूँगा कि जो मेरा शेड्यूल मैंने बनाया, ये इंस्पायर मैंने आपसे हुआ था कि आपने बोला था कि जब जीवन में कुछ ना हो लगाने के लिए तो दो चीज़ है आपके पास जो ईश्वर ने आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया हुआ है और उसके साथ एक माइनस पॉइंट भी है, वो बिना सोचे समझे ख़त्म भी हो रहा है। वो है हमारा जीवन और दूसरा समय। दोनों को निवेश करना जिस दिन आ गया उस दिन आपके पास क्या है क्या नहीं है, बैकग्राउंड कैसा है, सपोर्ट कैसा है, कोई फैमिली बैकग्राउंड है कि नहीं, कोई मतलब नहीं रखता। वो बात मेरे दिमाग में घर कर गई और मैंने अपने समय को और अपने खुद को इन्वेस्ट करना चालू किया और मैं शुरू से ही तीस-तीस दिन का शेड्यूल बना के डालना चालू किया। और आज भी आप देखे होंगे तो अभी पिछले साठ दिन का शेड्यूल मैं बना के डाला और मेरे जबान पे रहता है मैं किस तारीख को किस ज़िले में था, किस राज्य में था। मैं अभी भी साठ दिन का ब्यौरा दे सकता हूँ लगातार एकदम।
क्या बात है, ग्रेट।
और ये मैंने कुछ नहीं समझा, सिर्फ ये जाना कि मुझे ये काम करना है और उसको शिद्दत से और ईमानदारी से कड़ी मेहनत के साथ करना चालू किया। और आज उसी का नतीजा है कि आज इतने लोगों का परिवार हो गया। अगर परिवार की संख्या की बात करें सर तो आज एक लाख साठ हज़ार से ज़्यादा का परिवार अपना हो चुका है, नेटवर्क है।
टोटल नेटवर्क है।
और मैं बता दूं इसकी ताकत, मैं एक दिन कैलकुलेट कर रहा था आठ करोड़ को पचास महीने में, पचास महीने में आठ करोड़ को अगर मंथली डिवाइड किया जाए तो सोलह लाख रुपए मंथली आता है पहले मंथ से। हालांकि पहले मंथ का पे आउट पैंतालीस सौ दस रुपये था।
क्या बात है, औसतन इनकम,
फिर ये जब कैलकुलेशन मैंने देखा, एक नॉर्मल व्यक्ति के समझ से परे होता है कि आखिर ये कैसे संभव हो पा रहा है अभी चार साल के अंदर, और खासकर नेटवर्क मार्केटिंग की जब बात की जाती है। तो मैंने पाया कि वो जो पहले महीने का मेहनत था और जो आज का मेरा इक्यानवे महीने का मेहनत है, जब इसको कैलकुलेट किए, जब इसका कंपाउंडिंग ग्रोथ देखे, तब आज जाके वो सोलह लाख रुपए महीने पे निकल के आया। अगर डेली की बात करें, अगर उसको डेली में कि पर डे की इनकम मेरी क्या है, तो पर डे की इनकम मेरी औसत पहले दिन से अगर निकाला जाए तिरपन हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपया है पर डे की इनकम।
क्या बात, ग्रेट,
और एक व्यक्ति नॉर्मल आज की डेट में, चूंकि मैं जब ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, सत्रह मेरे और दोस्त मुझे लेकर के अट्ठारह लोग, उसमें से सात सरकारी नौकरी में हैं, कुछ प्राइवेट जॉब में है, कुछ अपने सेल्फ एम्प्लॉय है, कुछ काम करते हैं। उन लोग एक समय था मेरा मज़ा लिया करते थे कि तुम थोड़ा सा ध्यान दे दिए होते, तुम कहाँ पड़ गए सब चक्कर में, ऐसा है वैसा है, तुम बहुत उड़ते हो, हीरो बनना चाहते हो। लेकिन आज मैं मुस्कुरा भी देता हूँ उन लोगों के लिए, लगता है कि मैं उनका मज़ा लेता हूँ, लेकिन मैं आज मज़ा नहीं लेता हूँ क्योंकि हम लोगों ने, आपने अभी बोला कि सर्वांगीण विकास एक शब्द इस्तेमाल किया, YTM से मैं आर्थिक जो स्थिति मेरी मजबूत हुई इसको पांचवें नंबर पे रखता हूँ। सबसे पहले मेरी मानसिक स्थिति मजबूत हुई, दूसरा हमारा व्यवहारिक स्थिति मजबूत हुआ, तीसरा हमारा पारिवारिक स्थिति मजबूत हुआ, चौथा हमारा जो विकास हुआ वो हमारा सामाजिक, और पांचवें में आर्थिक। और ये पांचों का जब सामंजस्य बनता है तो जहाँ पंच तत्व है वहीं उपलब्धि होती है वहीं उत्पत्ति होती है। तो ये जो विकास का उत्पत्ति हुआ ये पांचों को मिल करके हुआ। और इसके पीछे जो आपका सपोर्ट रहा है, जो आपने मुझे सिखाया है, और चार आपके मूल मंत्र जो आज मैं अपने हर लीडर को बोलता हूँ, नेक नियत, ईमानदारी, कड़ी मेहनत और सिंगल माइंड, आज भी ये चारों को मूल आधार बना के हम काम कर रहे हैं। और आज एक सिंपल अगर समझाना चाहे क्यों ये आसान हो गया मेरे लिए, पूरे अभी मैं पढ़ रहा था साइंस को अगर आप लोग समझेंगे तो सर पूरे बहत्तर वर्ष की आयु अभी मानी जा रही है डब्ल्यू एच ओ के अनुसार एक इंसान की। बहत्तर वर्ष की आयु तक एक इंसान अगर जिंदा रहता है तो टोटल छः लाख तीस हज़ार सात सौ बीस घंटा जिंदा रहेगा। उसमें उसका बचपना भी है, समझदारी भी है, उसका पढ़ाई लिखाई भी है, शादी विवाह भी है, उसका अपना कार्य और बुढ़ापा सब उसमें मिला के है। एक इंसान पूरे साल में, और ये बात मैं आप लोगों को अगर ये वीडियो आप देख रहे हैं तो जरा गौर कीजिएगा, 80 से 90 परसेंट लोग होंगे जो अब तक इस बात पे गौर नहीं किए होंगे कि एक इंसान एक दिन में 24 घंटे और पूरे साल 365 दिन में गुणा करेंगे तो ये 8707 घंटा एक इंसान जिंदा रहता है। 8760 घंटे को अगर हम बहत्तर से कैलकुलेट किए तो छः लाख तीस हज़ार सात सौ बीस घंटा हो गया। लेकिन एक औसत इंसान पूरे जीवन में बहत्तर वर्ष की आयु तक सर ढाई लाख से घंटे से ज़्यादा काम कर ही नहीं पाता है, क्योंकि उसको शादी विवाह, पटीदारी, सोना, खाना पीना, उठना बैठना, फंक्शन सब कुछ अटेंड करने के बाद ढाई लाख औसत घंटा काम कर पाता है, जिसके हिसाब से पचहत्तर परसेंट हिंदुस्तानी लोग औसत ज़िंदगी जी के मर जाते हैं। मेरे दिमाग में जिस दिन टाइम मैनेजमेंट जो आपकी द्वारा ही मुझे बताया गया था, जिस दिन ये मैंने समझा, उस दिन से मैं समझा कि नहीं, टाइम को ही बढ़ाने का काम करना है। एक औसत इंसान पूरे जीवन में ढाई लाख घंटे से ज़्यादा काम नहीं करता है, और ढाई लाख घंटे की अगर आज हम अपनी बात करें, एक लाख साठ हज़ार की टीम है सर, एक लाख साठ हज़ार में एक लाख को साइड कर दीजिए, उनको कोई विपत्ति आ गई, बाढ़ आ गया, फसल का सीजन आ गया, लेकिन साठ हज़ार लोग कोई आठ घंटा, कोई दो घंटा, कोई चार घंटा कर रहा है, औसत एक घंटे भी एक व्यक्ति का लेके चलेंगे तो साठ हज़ार घंटा मेरा पर डे काम हो रहा है। अगर पचास पैसा भी डेली का मुझे आएगा तो सर तीस हज़ार रुपये मेरा पर डे का बनेगा, लेकिन औसतन मेरा तिरपन हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये, यानी अस्सी पैसे से पचासी पैसा मेरा डेली एक व्यक्ति से इनकम है।
क्या बात है, क्या क्या बात है,
तो ये स्थिति है, आठ करोड़ से ज़्यादा का इनकम है।
क्या बात है।
मेरा टारगेट है सर 2025 तक पाँच लाख की टीम तैयार करना। पाँच लाख में ढाई लाख भी अगर करेंगे तो ढाई लाख घंटा होगा। और एक मेरा चैलेंज है सर कि 2030 तक मेरी टीम 20 लाख की होगी और 20 लाख लोगों में से 10 लाख लोग काम करेंगे एक घंटा, तो मेरा एक जन्म का काम मात्र और मात्र पूरे एक दिन के मात्र 12 घंटे में कंप्लीट हो जाया करेगा। इसलिए बहत्तर वर्ष का इनकम मुझे एक दिन में प्राप्त होगा। ये सिंपल सा गणित है नेटवर्क मार्केटिंग का।
सही बात है, क्योंकि कहीं ना कहीं दौलतमंद बनने का जो फॉर्मूला है वो कहीं ना कहीं टाइम है, क्यों और हम पीछे भागते हैं अपनी रेट के कि हम अपनी एजुकेशन ऐड करते हैं, बहुत सारी डिग्रियाँ ऐड करते हैं, फिर हम अपनी एक्सपीरियंस ऐड करते हैं और उसके, उसको आधार बना के हम अपनी रेट हमेशा बढ़ाते रहते हैं, इस कंपनी से उस कंपनी, उस कंपनी उस, उस कंपनी। कभी-कभी हम जॉब क्लास को छोड़ के हम अपना खुद का बिजनेस चालू कर लेते हैं, खुद के बिजनेस में भी हम अपनी रेट बढ़ाते हैं, रेट बढ़ता जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं हम उस रेट रेस से बाहर नहीं आ पाते जिसको, जिससे बाहर आने के लिए, दौलतमंद बनने के लिए जिससे बाहर आना ही पड़ता है, क्योंकि कहीं ना कहीं हर जगह आप ही काम कर रहे होते हैं, चाहे आप एक MNC multi national level company में काम कर रहे हो, चाहे आप एक खुद का बिजनेस जिसमें आप प्रैक्टिकली इन्वॉल्व हो, लेकिन डायरेक्ट सेलिंग नेटवर्क मार्केटिंग आपको कहीं ना कहीं आपकी क्वाड्रेंट चेंज करती है। और किस तरीके से जो दौलतमंद लोग हैं, जो वेल्थी लोग हैं, वो या तो अपने नीचे हर एक काम के लिए एम्प्लॉय रखते हैं, और अगर आप पूंजीवाद नहीं हैं तो किस तरीके से नेटवर्क मार्केटिंग में आप अपने नीचे नेटवर्क क्रिएट कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में, और आप भी अपने लिए छोटा काम करते हैं, बहुत थोड़ा काम करते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
हर व्यक्ति अपने लिए छोटा और बहुत थोड़ा काम करता है, लेकिन जब बहुत बड़े नेटवर्क का समूह हो जाता है तो वो थोड़ा-थोड़ा काम बन के ऊपर बैठा हुआ लीडर के लिए बहुत बड़ा काम हो जाता है।
जी।
और ये गणित जिस दिन आपको समझ आ गया कि ना केवल आप पैसे से, सबसे पहले आप समय से भी आज़ादी पाते हैं, और टाइम जिस दिन आप अचीव कर लेते हैं और टाइम को जिस दिन आप मल्टीप्लाई करने का मंत्र सीख जाते हैं, उसी दिन आप वेल्थी बन जाते हैं।
बिल्कुल।
ये कुछ डीप रहस्य है नेटवर्क मार्केटिंग में जो दौलतमंद बनने का रहस्य है। सेम रहस्य नेटवर्क मार्केटिंग में, क्योंकि यहाँ पे आप टाइम को मल्टीप्लाई करते हैं और टाइम मल्टीप्लिकेशन ही तो वेल्थी बनने का रहस्य है।
बिल्कुल।
सो बहुत ही शानदार देवव्रत सर, आज सोच कर देखिए कि एक आम आदमी चार साल में दिन का पचास हजार का कैसे बन गया, और जब इस स्तर का गणित वो कर रहे हैं, मतलब आप समझ सकते हो कि कितना बड़ा व्यवसायिक बुद्धि, कितना बड़ा बिजनेसमैन, कितना बड़ा व्यवसायी देवव्रत सर के अंदर जन्म ले चुका है, जिसके बहुत ही बड़े परिणाम हर वर्ष आपको देखने को मिलेंगे। कोशिश करेंगे हम भी बार-बार सर को इंटरव्यू में बुलाकर आपसे डायरेक्ट रूबरू करवाकर उनका हर ऊंचा कद से आपको विदित कराए, आपको हमेशा परिचित कराए। सो सर, आज इतनी बड़ी उपलब्धि हो गई है और टाइम मल्टीप्लिकेशन मंत्र आप सीख चुके हैं। सो मैं ये भी बताना चाहूँगा ऑडियंस को कि हार्ड वर्किंग तो आपका सब जान ही गए कि तीस-तीस दिन तक आप बाहर रहते हैं, क्या दिन क्या रात क्या ठंड क्या बरसात आप देखते नहीं, क्या लग्जरी लाइफस्टाइल आप जीते हैं, आपकी कार रेंजेस और जो अभी आप अपना बंगला बना रहे हैं, और थोड़ा सा बताएं कि क्या लग्जरी लाइफस्टाइल आपका है।
सर अभी तो आपके आशीर्वाद से मैं प्लेटिना से चालू किया था और वो भी दिन मुझे याद है जब मैं आपको प्लेटिना से ही रिसीव करता था और प्लेटिना से ही हम लोग एक बॉबिना नाम के होटल में गोरखपुर में जाया करते थे। प्लेटिना से सफ़र चालू हुआ और छः महीने बाद हम लोग क्विड क्लाइंबर गाड़ी थी, जो कि हमारे ही टीम के एक सदस्य हैं जिनकी थी, जिसका सारा वो करके हम लोग चले। फिर दूसरी गाड़ी हमारे जीवन में एस्टर हमने लिया। और मैं बताऊं जो हमारी क्विड क्लाइंबर थी सर, मैं आठ महीना में चौरासी हज़ार किलोमीटर उसको चलाया था।
क्या बात है, क्या बात है,
उसके बाद से जब मैंने एस्टर लिया, एस्टर भी मेरी दो साल कंप्लीट हुई है, साठ हज़ार किलोमीटर चल चुकी है, चूँकि सफ़र फ्लाइट से भी होने लगा था। उसके बाद से मैंने ऐसे ही मजाक मजाक में एक दिन बैठा था और नेटवर्क मार्केटिंग का जो धब्बा है इसको थोड़ा सा मजाक मजाक में लेकर के मैं ऐसे ही मजाक मजाक में सब्जी खरीदने के लिए अर्टिगा ले लिया और अर्टिगा भी मेरी लगभग तीस हज़ार किलोमीटर चल चुकी है। और अर्टिगा लेने के ठीक एक सप्ताह बाद मर्सिडीज़ ए क्लास जिसकी कीमत ऑन रोड साठ लाख रुपए है, वो भी मैंने परचेज किया और मर्सिडीज़ भी मेरी एक साल कंप्लीट हो रही है और एक साल में पैंतालीस हज़ार किलोमीटर वो भी चल चुके हैं।
क्या बात है, ग्रेट,
और चारों गाड़ी की अगर बात करें कीमत मिला करके एक करोड़ से ऊपर की कीमत है। जो लड़का प्लेटिना पे कभी था, एक जीवन में मेरे वो भी दिन था कि खुद का मेरा साइकिल भी नहीं था, लेकिन आज आपके आशीर्वाद से चार गाड़ी का मैं मालिक हूँ। और ये मालिक नहीं कहूँगा, ये तो सारे खेल प्रकृति का है, लेकिन मैं एक निमित्त हूँ। और अभी एक जो मैं घर बनवा रहा हूँ, बल्कि उस घर से पहले भी मैंने कुछ परचेज किया है घर जिसको रेंट पे मैं दे रखा हूँ, लेकिन अभी एक सपनों का छोटा घर जो मैं माँ को गिफ्ट कर रहा हूँ दिवाली के दिन, गृह प्रवेश है, वो टोटल अगर प्रॉपर्टी की कीमत और अगर उसकी लागत बनवाई की ले ली जाए तो तीन करोड़ से ज़्यादा का जा रहा है सर।
क्या बात है, ग्रेट।
और चौबीस सौ स्क्वायर फीट में वो मकान बन रहा है, तीन फ्लोर का बनवा रहा हूँ, जिसमें फर्स्ट फ्लोर में पूरा परिवार के लिए, सेकेंड फ्लोर पूरा अपने गेस्ट के लिए, और उसमें पचास डायमंड की बी वी आई पी व्यवस्था, फाइव स्टार की बैठने की पूरी एलईडी के साथ, उसमें एक मेरा खुद का स्टूडियो बन रहा है। बहुत सारी ऐसी व्यवस्थाएं जिसको जाने के बाद छत पे पूरा रूफटॉप की व्यवस्था कर रहा हूं कि रात को मैं अपने लीडर्स के साथ, आप जैसे गुरुदेव के साथ बैठ के ग्रीनरी में मैं भोजन कर सकूं। तो जो सपने फाइव स्टार होटल में जाने के बाद हम लोगों को एक, आजकल जैसे फाइव स्टार में जब मीटिंग में बुलाया जाता है तो कई लोग कोताही करते हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगा, जब भी आप कहीं ऐसे जगह जाते हैं तो आपके अंदर एक इमेज बिल्ड होता है, वो विजन मिलता है।
एक विजन मिलता है हमें,
और आज उसी विजन का दिन है कि मैं अपना वो एक छोटा सा सपनों का मकान अभी बना पा रहा हूँ, जो कि गाड़ी की कीमत और मकान की कीमत ये अगर देख लिया जाए तो सर चार करोड़ से ऊपर।
बहुत शानदार। और कहीं ना कहीं जहां भी आपका जाना होता है, जिस व्यक्ति से भी आपका मिलना होता है, जिस घटना से आपका गुजरना होता है, सब कुछ आगे आपके जिंदगी का अगली कड़ी को जोड़ता है।
बिल्कुल।
सो माय डियर फ्रेंड्स, मैं नेटवर्क मार्केटिंग को इसलिए भी बहुत शानदार मानता हूं क्योंकि कहीं ना कहीं कभी हमें इसकी मीटिंग और सेमिनार में बुलाया जाता है जहां पे हजारों उत्साहित लोग होते हैं, हजारों एक्साइटेड लोग होते हैं, जिनके अंदर से एक फ्रीक्वेंसी का प्रवाह हो रहा होता है कि मैं भी जीतूंगा। और अगर हम उस एसोसिएशन में चले जाते हैं तो कहीं ना कहीं हम भी गर्मा जाते हैं और हमारे अंदर भी जीतने का वो एक्साइटमेंट, वो फ्रीक्वेंसी आ जाता है। कहीं ना कहीं नेटवर्क मार्केटिंग में देश और विदेश का टूर होता है और पहली बार हम वहाँ जाते हैं, हमारे अंतरात्मा का दृष्टा वहाँ पे जागरूक होता है और देखता है कि दुनिया कितनी खूबसूरत है और हम और वैसे ही दुनिया का हिस्सा होने लगते हैं।
जी।
कहीं ना कहीं हम एक लग्जरी कार लेते हैं, अपनी ड्रेसिंग सेंस पे परिवर्तन करते हैं और धीरे-धीरे जब हम हमारी ड्रेसिंग सेंस परिवर्तन करते हैं तो हमारी बॉडी के हार्मोन्स फील करती है कि you are feeling rich, you are feeling confident, और उस तरीके से फिर उस तरीके से कहीं ना कहीं उस ड्रेसिंग को बार-बार हम फॉलो करने लगते हैं और उससे बड़ी कार के बारे में सोचते हैं, घर के बारे में सोचते हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें जो होती है वो नेटवर्क मार्केटिंग में होती है।
जी, ज़रूर।
अगर हम एक जॉब में या एक और सेल्फ एम्प्लॉय जैसा कुछ बिजनेस में करें तो ये दुनिया से हम वंचित हो जाते हैं, जिसके चलते एक स्पार्क वाला व्यक्ति कभी भी ब्लास्ट नहीं हो पाता, एक्सप्लोजन नहीं हो पाता।
जी, जी।
तो एक स्पार्क जो देवव्रत सर के अंदर था वो कहीं ना कहीं उसका एक्सप्लोजन के लिए, उसको फूटने के लिए वैसी परिस्थिति में जाना बहुत जरूरी है। कहते हैं हर बीज एक संभावनाएं लिए बैठा है, बशर्ते उस ब्लास्ट होने का, उसे फूटने का देर है, क्योंकि हर बीज के अंदर एक वृक्ष की संभावना है।
जी। जी, जी।
लेकिन क्या कब वो स्थिति बनेगी जब उस बीज के अंदर वो ब्लास्ट होगा। सो YTM एक निमित्त बना देवव्रत सर के अंदर, क्योंकि वो बीज, वो विराट वृक्ष वाली बीज ऑलरेडी उसके अंदर है और ये वृक्ष कितनी विराट होगी मुझे नहीं पता, वक्त के साथ जरूर मैं अपडेट देता रहूंगा। सो इतनी शानदार लग्जरी जिंदगी है देवव्रत सर की, इतनी बड़ी उपलब्धि है देवव्रत सर की।
डायरेक्ट सेलिंग का जब भी मैं प्लान देखा, जब भी किसी डायरेक्ट सेलर से मेरी मुलाकात हुई, जब मैं डायरेक्ट सेलिंग में नहीं था, कि जो कि मेरी पहली कंपनी YTM ही है, तो एक चीज़ बहुत फोकस करते थे लोग, वो था एक्टिव इनकम के साथ साथ पैसिव इनकम के तरफ जाने के लिए। तो पैसिव इनकम के लिए एक मेरा फोकस था और एक मेरा मिशन बना के भी मैं काम कर रहा था कि एक समय आएगा कि आ, ऐसा लोग बोला करते हैं कि नेटवर्क मार्केटिंग में अगर मन से चार पाँच साल काम कर लिया जाए तो रिटायरमेंट लिया जा सकता है। तो एक मेरा मिशन वो भी था और वो मिशन चालू हुआ। और मैं बताऊं, अभी हम लोग थाईलैंड आपके साथ बहुत इंजॉय करके आए पाँच दिन, और संयोग देखिए कि हमारा जो पे आउट होता है वो मंगलवार को होता है। और मुझे याद है मैं, अ, हम लोग पच्चीस तारीख को थाईलैंड के लिए रवाना हुए थे, तीस तारीख को वापस आए। तीस तारीख को जब हम लोग वापस आए, हिंदुस्तान की धरती पे जैसे ही हम लोगों ने कदम रखा, मॉर्निंग का टाइम था, उसके बाद हम लोग होटल शिफ्ट हुए। मेरी फ़्लाइट थी कोलकाता से गोरखपुर के लिए ढाई बजे की। जैसे ही मैं एयरपोर्ट पहुंचा और मैं देखा कि मेरे अकाउंट में जो वीकली कैपिंग लगती है ढाई लाख रुपए की मैचिंग इनकम का, वो टीडीएस कट करके मेरे अकाउंट में आ चुका था। तो उस दिन एहसास हुआ कि वो जो मिशन मेरे दिमाग में पहले दिन नेटवर्क मार्केटिंग इस बिज़नेस को लेकर के बना था, वो कहीं न कहीं हमने अभी उसका एक पहला पड़ाव पार किया है। और वहाँ से एक बहुत बड़ा मिशन और मेरे मन में आया, एक विज़न तैयार हुआ, और वो विज़न है सर कि एक हज़ार लोगों को इस बिज़नेस से करोड़पति बनाना। इसलिए आज मैं हार्ड वर्क और करता रहता हूँ और अभी भी मैं तीस दिन साठ दिन का शेड्यूल बनाता रहता हूँ। एक विज़न और है मेरा कि आज हम अभी चुनाव के दौर से गुजरे हैं। ये जो नेताओं ने बोला दलित, वंचित, शोषित, कुपोषित, गरीब, इन सभी लोगों के ऊपर योजनाएं बना करके और पिछले 80 साल से एक ही डायलॉग डिलीवर करके दिन प्रतिदिन नेता अपने आप को ऊपर लेके जा रहा है, लेकिन दलित, शोषित, वंचित, कुपोषित का संख्या बढ़ता जा रहा है। इसके पीछे का रहस्य मैंने जब जाना कि आखिर वंचित किसको बोलते हैं, कुपोषित किसको बोलते हैं, शोषित किसको बोलते हैं, तो मैं एक ही चीज पाया सर, इसमें अगर गलती किसी की है तो उन लोगों की है जो ये डायलॉग पिछले 80 साल से सुनते आ रहे हैं, और वंचित वही है जिसके हाथ में अवसर गया और उसने स्वीकार नहीं किया, वो आज वंचित के रूप में खड़ा है। जिसके पास अवसर गया और उसके, उसको अपने आप को बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी समझ करके उसको ठुकरा दिया, आज वो कुपोषित की अवस्था में खड़ा है। आज जिसको जब ज्ञान की समझने की बारी आई, जब समाज को समझने की बारी आई और जब समय के हिसाब से परिवर्तन करने की बारी आई, जब उसने इस डिसीजन को नहीं लिया, निर्णय नहीं लिया, आज वो वही दलित के समाज में खड़ा है। तो मैंने देखा कि ये भी समाज को हम इस बिजनेस के माध्यम से बहुत विराट संभावनाओं से परिचित करा सकते हैं। तो आज उन सभी जो ये डायलॉग आप सुनते आ रहे हैं, आप सभी लोगों से मैं कहना चाहूँगा सर आपके माध्यम से कि आप सभी लोग जिस भी वर्ग से आते हो, जिस भी धर्म से आते हो, आप आज कई अपेक्षाओं से वंचित रह गए हो, कई डिसीजन से अपने हो सके आज पीछे हो, तो आप नेटवर्क मार्केटिंग डायरेक्ट सेलिंग को अपना करके आज इन सभी से ऊपर हटके एक जो आज छाप पड़ी हुई है लोगों के दिमाग में, ये फॉरवर्ड है, ये बैकवर्ड है, आप भी फॉरवर्ड बन सकते हो। फॉरवर्ड का सिर्फ एक ही फार्मूला है कि जब जब आपके सामने अवसर आए उसको पकड़िए व पकड़ के उस दिशा में काम करना चालू कर दीजिए, जो मैंने किया और लोगों को ही आज करने के लिए ये मेरा विजन है सर, जो समाज के लिए भी है और देश के लिए भी है।
बहुत शानदार देवव्रत सर। और कहते हैं कि अवसर हर पल हर घड़ी हर क्षण है, बशर्ते ये है कि आपका नज़रिया सकारात्मकता होना चाहिए अवसर को पहचानने का। सो देवव्रत सर, आप आज के डेट में एक सक्सेसफुल मेंटोर है, सक्सेसफुल लीडर है, सक्सेसफुल नेटवर्क मार्केटर है और कहीं ना कहीं एक यूथ आइकॉन भी है। तो जिस इंडस्ट्री ने आज आपको बनाया है, मैं चाहूँगा कि एक मैसेज आप यूथ के लिए दे ताकि यही इंडस्ट्री क्यों उसे भी as a career, as a choice आज के डेट में करनी चाहिए।
बिल्कुल सर, देखिए बातें तो बहुत है लेकिन सारी बातें की नहीं जाती, क्योंकि उर्दू का एक शायरी मुझे याद आ रहा है कि कहाँ से इब्तिदा कीजिए बड़ी मुश्किल है दरवेशो, कहानी उम्र भर की और मजमा रात भर का। हालांकि ये वीडियो बहुत छोटा है, इसमें सारी बातें नहीं बताई सकती, लेकिन बहुत प्रकाश डालना चाहूँगा एक बात पे आज के यूथ के लिए। आज हम सभी टेक्नोलॉजी की यूज में और इस यूज करने के दौरान कहीं न कहीं हम रील से ज़्यादा अट्रैक्ट आज के समय में हैं, और रील जब भी हम स्क्रॉल करते हैं तो कहीं नहीं जब एक अच्छी गाड़ी दिखाई देती है, एक ब्रांडेड गाड़ी जब हमारे सामने आती है और कोई यूथ जब उससे उतर रहा होता है या उसकी रील हम देख रहे होते हैं, तो कहीं ना कहीं एक स्पार्क सा आता है अंदर, काश ये भी मेरी ज़िंदगी रहती। लेकिन जब हम अपने बैकग्राउंड को देखते हैं, जब अपनी योग्यता को उस समय आंकते हैं, जब हम अपने आप को देखते हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ डिमोटिवेशन आ जाता है कि नहीं यार, ये अभी हमसे नहीं हो पाएगा। कुछ ही लोग होते हैं जो ये कहते हैं कि नहीं, अगर ये कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं। तो आज का अगर आपके अंदर ये मोटिवेशन नहीं आ पा रहा है कि हम कैसे करेंगे, तो नेटवर्क मार्केटिंग को एक बार ज़रूर समझने की बात है, क्योंकि भाई नेटवर्क मार्केटिंग में जितने लोगों ने भी इतिहास रचा है, उन सभी का बैकग्राउंड, उन सभी का ज़िंदगी आप उठा के देखोगे, वो बिल्कुल जीरो से उठ करके बिना योग्यता के आज इतनी योग्यता वाले हो गए हैं कि बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटी उनको लेक्चर देने के लिए बुलाती है। मैं ऐसे कई लीडर से, अ, विदित हुआ हूँ और निश्चित तौर पे आप नेटवर्क मार्केटिंग को अगर समझ गए और इसको समझने के बाद केवल प्रोसेस में अपने आप को डाल ले गए, क्योंकि मैं जानता हूं, ये ध्यान रखिएगा, हर व्यक्ति आज के डेट में शॉर्टकट के चक्कर में है और शॉर्टकट में कुछ होता नहीं है सर। शॉर्टकट में एक ही चीज़ होता है कि आप वहां से सिर्फ फेल होते हो। अगर लॉन्ग टाइम के लिए चाहिए तो, और नेटवर्क मार्केटिंग आपको लॉन्ग टाइम के लिए आपको सफल बनाता है। एक ही बात बोलना चाहूँगा, आप लोग नेटवर्क मार्केटिंग में आइए और पूरे एक साल सीखने में बिताइए, क्योंकि मैंने अपने जीवन में फील किया है, जब मैं बचपन में था तुलतुला के बोलता था तो मेरी माँ भी मुझको ए बी सी डी सिखाती थी, क ख ग घ सिखाती थी, चाचा भी सिखाते थे, पड़ोसी भी सिखाता था, जो रिश्तेदार आता था, पूरा खानदान सिखाता था। उसके बावजूद साल से दो साल लगे थे ए बी सी डी क ख ग घ हम लोगों को सीखने में। तो दोस्तों, जब जीवन की शुरुआत की एकदम आसान, जो आज हम लोगों को लगता है, जो हम लोग एक रट्टे में बोल देते A B C D F G H, आज वो आसान लगती है, लेकिन उस समय दो साल लगे थे, पूरा खानदान पीछे लगा था। लेकिन आज ये नेटवर्क मार्केटिंग में एक एक व्यक्ति आपको ज़िंदगी जीने का तरीका सिखाता है, आपके मानसिक ग्रोथ को ऊपर लेके जाता है, आपके आर्थिक लेवल को सही करने का तरीका बताता है। आप बस एक साल एक सही मेंटोर के रूप में, एक सही लीडर के साथ अगर उनके बताए हुए मार्ग पे चलेंगे, आप भी अगले चार साल में आठ करोड़ नहीं सोलह करोड़ भी बना सकते हैं। वो YTM में पावर है, नेटवर्क मार्केटिंग में पावर है। तो दोस्तों बस इतना ही कह के अगले वीडियो में जब मिलेंगे बहुत सारी बातें करेंगे। बहुत बहुत आप लोगों का धन्यवाद। जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।
और ज्ञान आप कितना ही क्यों ना एकत्र कर लीजिए, जब तक उसे आप अप्लाई नहीं करेंगे, मैं हमेशा कहता हूँ knowledge which is not used, ज्ञान जिसका उपयोग नहीं किया गया, इस लाइक अ गार्बेज, वो कचरे के माफी की है, इसलिए उसको उपयोग करना बहुत जरूरी है। आज डायरेक्ट सेलिंग का युग है, 21वीं सदी का युग जो है वो डायरेक्ट सेलिंग का है, इस बिजनेस का युग है। ये ज्ञान हमारे पास तो है, हर जगह हम देख रहे हैं आज के डेट में बहुत सारे प्रोडक्ट जो है वो ई कॉमर्स के थ्रू डायरेक्ट बिक रही है, बहुत सारे प्रोडक्ट जो है सोशल मीडिया के थ्रू डायरेक्ट बिक रही है, बहुत सारे प्रोडक्ट जो है आज कंपनी अपने डायरेक्ट आउटलेट के थ्रू बिक रही है।
बिल्कुल।
ये बिजनेस मॉडल से हम परिचित तो हो रहे हैं कि डायरेक्ट सेलिंग का एक जमाना है, लेकिन कहीं ना कहीं फेसबुक में तो 5000 नेटवर्क बनाने के बाद दूसरी आईडी बना ले रहे हैं, लेकिन जब YTM में केवल दो लोगों का नेटवर्क बनाने की बात होती है तो हमें ऐसा लगता है कि ये काम हमसे ना हो पाएगा।
बिल्कुल।
सो माय डियर फ्रेंड्स, जितने आसानी से देखिए फेसबुक में भी ना शुरुआती कुछ फ्रेंड को बनाना मुश्किल होता है, लेकिन उसके बाद फ्रेंड्स खुद बनने चालू हो जाते हैं।
जी। चालू हो जाते।
ठीक उसी प्रकार से नेटवर्क मार्केटिंग में भी कुछ नेटवर्क बनाना, कुछ लोगों को अपनी बात समझाना मुश्किल होता है, फिर ये एक ऑटो पायलट सिस्टम है, फिर स्वतः ही चीज़ें होने लग जाती है। सो माय डियर फ्रेंड्स, अगर आपको ये ज्ञान है कि 21वीं सदी की सबसे शक्तिशाली व्यवस्था डायरेक्ट सेलिंग है, नेटवर्क मार्केटिंग है, तो इस ज्ञान को केवल ज्ञान के रूप में नहीं, अप्लाई भी कीजिए और इसका मुनाफा लीजिए।
बिल्कुल सर।
और अगर आप उत्तर प्रदेश से या पूरे हिंदुस्तान के किसी भी कोने से एक यूथ आइकन के साथ जुड़ के, एक सेलिब्रिटी नेटवर्कर के साथ जुड़ के, एक मास्टर लीडर के साथ जुड़कर अपनी करियर बनाना चाहते हैं, तो इस वीडियो में कमेंट बॉक्स में आप अपना नंबर कमेंट कर सकते हैं। देवव्रत सर या उनकी टीम जरूर आपसे कांटेक्ट करेगी, आपको मार्गदर्शन करेगी और निश्चित रूप से हम आपको जिताने का हर संभव प्रयास करेंगे। सो माय डियर फ्रेंड्स, आज इस इंटरव्यू को लाकर मैं भी बहुत एक्साइटेड हूं कि आज शायद मैं हिंदुस्तान के काफ़ी मैक्सिमम लोगों तक आज मैं स्पर्श करूंगा, टच करूंगा कि यस, हम अगर कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं। आगे फिर से बहुत जल्दी हम अपने नए सीरीज में देवव्रत सर को फिर से शामिल करेंगे। नए लीडर्स के और बहुत सारे रोचक इंटरव्यू आप लोगों के लिए आने वाले हैं। सो अगर आप चाहते हैं कि इस तरीके की लगातार कंटेंट हम आपके लिए बनाते रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अगर आप YTM का है तो जय YTM लिखना ना भूलिए। Thank you so much.